नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भारत सरकार के खिलाफ Twitter जो है वो हाई कोर्ट पहुंच गया है। कमाल की बात है, Twitter एक अमेरिकी कंपनी है और अमेरिकी कंपनी होने के खिलाफ बावजूद भारत सरकार के खिलाफ भारत के ही हाई कोर्ट में जाकर इसने एक रिट पिटीशन फाइल कर दी है। भारत को मतलब इन्होंने कहा है कि जो गवर्नमेंट ऑफ India है वो Twitter को सही ढंग से काम नहीं करने दे रही, क्योंकि जो गवर्नमेंट ऑफ India है वो कभी ना कभी यानी कहीं कि हर टाइम कोई ना कोई ट्वीट डिलीट करने के लिए, कोई ना कोई अकाउंट डिलीट करने के लिए ऑर्डर देती रहती है। अगर ऐसा ही Twitter करता रहेगा तो एक ऑफिशियल बॉडी बन के रह जाएगा, एक गवर्नमेंट की एक ऑफिशियल बॉडी बन के रह जाएगा, तो इसकी खुद की क्या पहचान रह जाएगी, ऐसा Twitter का कहना है। और भारत सरकार ऐसा कर क्यों रही है इसको भी हम जानेंगे, क्योंकि हम देखें तो हमारे देश की अगर पर्सपेक्टिव से बात करें तो हमारे देश की इंटरनल सिक्योरिटी हो गई या फिर कोई भी ऐसी बात जो देश में दंगे भड़काने की बातें आती हैं तो उनके ऊपर ये भारत सरकार जो है वो एक्शन ले रही है। अब यहाँ पर आपने देखा कि Twitter का बहुत ज्यादा एक रोल रहा है सरकार को बनाने में, गिराने में, कोई दंगा भड़काने में, कोई भी फेक न्यूज फैलाने में, ये Twitter बहुत ज्यादा आगे ही रहा है। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा फेक न्यूज फैलती भी है, तो इसको रोकने के लिए भारत सरकार कदम उठाती ही रहती है। तो इन दोनों पक्ष को हम बहुत अच्छे से डिटेल से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि अभी हाल ही में क्या था, भारत सरकार अपने 8 साल सेलिब्रेट कर रही थी डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के, और उसी बीच Twitter जो है एक रिट पिटीशन फाइल कर देता है कर्नाटक हाई कोर्ट में, जो एक ऑर्डर दिया गया था गवर्नमेंट के द्वारा Twitter को कि आप कुछ ट्वीट्स और कुछ हैंडल्स यानी कि Twitter अकाउंट्स हैं उनको ब्लॉक कर दीजिए, और इसके खिलाफ जो है वो कर्नाटक हाई कोर्ट में Twitter चला जाता है इस ऑर्डर के खिलाफ। मतलब बहुत एक आप अगर बात देखें तो Twitter ने कहीं ना कहीं इसके मन में यह है कि भारत में जो न्यायपालिका है वो बहुत ज्यादा अच्छी है और उसकी बात वहां पर सुनी भी जाएगी, तो ये बहुत एक पॉजिटिव चीज मुझे लगी। अब यहाँ पर देखें तो पिछले एक दशक की मैं बात करता हूँ, यानी कि 10 सालों की अगर मैं बात करूं तो 10 गुना ब्रॉडबैंड की कनेक्टिविटी बढ़ी है, यानी आज की डेट में 600 मिलियन ब्रॉडबैंड सब्सक्राइबर हो चुके हैं भारत में, यानी 60 करोड़ लोगों के पास ब्रॉडबैंड कनेक्शन पहुंच चुके हैं। 60 करोड़ जनसंख्या कम नहीं होती है। अब यहाँ पर इतनी जनसंख्या के पास इंटरनेट की सुविधा होना, या ये तो ब्रॉडबैंड की बात है, इसके अलावा वायरलेस हमारे सामने अलग रह जाता है। तो यहाँ पर इतनी संख्या के पास ब्रॉड नेट का कनेक्टिविटी होना, तो इनके पास जितनी इंफॉर्मेशन मतलब कि कनेक्टिविटी होगी, ये सोशल मीडिया के साथ उतने ही कनेक्ट होंगे। अब सोशल मीडिया के साथ जितने कनेक्ट होंगे, फेक न्यूज फैलने के उतनी ही संभावना ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि लोगों को कितना टाइम लगता है फॉरवर्ड चीज करने में, एक सेकंड लगता है, वो बिना जांचे पहचाने चीज को आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। तो गवर्नमेंट ने IT rules लेकर आए इन कंपनीज के लिए, फेसबुक होगी, इंस्टा हो गई, यूट्यूब हो गए, इन कंपनीज के लिए कुछ IT rules लेकर आए। इन्होंने कहा कि भैया आपको अपने कुछ चीजों में सुधार करना होगा, आपको एक ऑफिसर बिठाना होगा, यानी ग्रीवियंस ऑफिसर बिठाना होगा, जो अगर कोई शिकायत करता है, कोई व्यक्ति अगर शिकायत करता है तो ग्रीवियंस ऑफिसर जो होगा उस शिकायत को चौहत्तर घंटों के अंदर अंदर सुलझाएगा।
उसका एक रिकॉर्ड रखेगा, ये बातें बोली गई थी। लेकिन Twitter या फिर कहीं की अदर सोशल मीडियाज हैं वो इस IT rules के खिलाफ हो गए थे। उन्होंने कहा कि देखो हम ऐसा नहीं कर सकते, ये हमारे जो रूल हैं उनके खिलाफ है। तब भारत सरकार ने कहा कि देखिए आप भारत के अंदर हो तो भारत के ही रूल चलेंगे, आप अगर रूल नहीं मानेंगे, IT rules को नहीं मानेंगे तो आप जा सकते हैं, ऐसा गवर्नमेंट के द्वारा बोल दिया गया था। खैर अभी जैसे Twitter ने कहा है कि भारत सरकार ने अपनी एक एक्ट है यानी Information Technology Act 2000, उसका एक सेक्शन है सेक्शन नंबर 69A। यहाँ पर दो सेक्शन है 66 और 69। इन दो सेक्शन के तहत हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। अब इस 69A के तहत क्या होता है कि भारत सरकार के पास ये पावर है कि वो जो Twitter को है कोई भी ट्वीट्स ब्लॉक करने के या फिर जो भी कहीं की अकाउंट है उसको ब्लॉक करने के आदेश दे सकती है। अब ये Twitter ने इसके खिलाफ जो है कर्नाटक हाई कोर्ट में पहुंच गया था। अब Twitter जो है वो इतना दूध का दूल्हा तो है नहीं भाई, इनसे पूछा गया भाई आपके पास कितनी ट्रांसपेरेंसी है, इनके पास भी तो कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है ना, इनके पास कितनी ज्यादा फेक न्यूज फैलती है, इनके पास कोई जवाब नहीं था उस चीज का। अब देखिए संसद में एक आंकड़ा पेश किया गया था, उस आंकड़े के अनुसार अगर हम बात करें जो यहाँ पर कुछ जो गवर्नमेंट के द्वारा जैसे ऑर्डर दिया गया है कि कुछ ट्वीट डिलीट कर दीजिए या फिर यहाँ पर आप Twitter अकाउंट को ब्लॉक कर दीजिए, ऐसे ही ऑर्डर जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा दिए जा रहे हैं। पार्लियामेंट के अंदर एक आंकड़ा निकल के आया, 2014 में ऐसे ऑर्डर की संख्या थी 471, 2020 में ये ऑर्डर बढ़कर हो गए 9849। तो देखिए कितनी संख्या के अंदर भारत सरकार के द्वारा ऑर्डर दिए जाते हैं किसी चीज को डिलीट करने के लिए, किसी चीज को ब्लॉक करने के लिए। अब रीजन साफ है, क्योंकि हमारे देश के अंदर जैसे एक नेट की जो क्रांति आई थी, जियो जब इंट्रोड्यूस हुआ था उस वक्त हर एक इंसान के पास नेट की कनेक्टिविटी पहुंची थी। नेट की कनेक्टिविटी पहुंचने के बाद वो जितना जल्दी सोशल मीडिया से जुड़ा था उतना ही ज्यादा एक डर था कि यहाँ पर उसका मिसयूज होगा, लोग फेक न्यूज यहाँ पर फैलाएंगे, तो वही चीज होने लगी थी और यहाँ पर गवर्नमेंट के भी ऑर्डर बढ़ने लगे। अब इनके अगर आप देखें ना कि इतने ज्यादा केस बढ़ गए भाई, इतने ज्यादा ऑर्डर बढ़ा दिए गवर्नमेंट ने, ये तो बहुत ज्यादा गलत हुआ। ऐसा नहीं है। आप देखें तो 2014 का मुकाबला अगर आप करके देखें 2020 में, तो आज की डेट में लोगों के पास ज्यादा कनेक्टिविटी है इंटरनेट की, तो इससे वो सोशल मीडिया से ज्यादा कनेक्ट हो रहे हैं। इस वक्त नहीं थी तो यहाँ पर मामले कम थे, अब यहाँ पर मामले मतलब कि यहाँ पर ऑर्डर कम थे, अब यहाँ पर संख्या ज्यादा है तो ऑर्डर भी ज्यादा हो गए यहाँ पर। क्लियर। अब Twitter अकाउंट को बंद किया जाना, देखिए 2022 जून के लास्ट सप्ताह की अगर मैं बात करूं तो Twitter ने भारत के काफी सारे अकाउंट्स और काफी सारे ट्वीट्स को ब्लॉक किया था। और इन Twitter जो अकाउंट थे उनके अंदर कौन-कौन थे, कुछ जो जर्नलिस्ट थे, कुछ पॉलिटिशियन थे, जो एक्टिविस्ट थे, ये एक फ्रीडम हाउस जो एक ग्लोबल थिंक टैंक है उसके अकाउंट भी इसके अंदर शामिल थे। सिद्धू मूसेवाला का एक गाना आया था SYL करके, उसको भी यूट्यूब से डिलीट करवाया गया था। और इस SYL को जब डिलीट करवाया गया था, साथ ही साथ इसके अलावा Twitter टू अकाउंट किसान किसान करके एक Twitter अकाउंट भी था, उसको भी ब्लॉक करवाया गया था। अभी हाल ही में चीजें हुई थी। और यहाँ पर फरवरी और अप्रैल 2021 में बात करूं, जहां पर हमारे देश में किसान आंदोलन चल रहा था, उस वक्त बहुत सारे अकाउंट्स को, बहुत सारे ट्वीट्स को गवर्नमेंट के द्वारा डिलीट करवाया गया था, ब्लॉक करवाया गया था। और कोविड नाइनटीन की जो दूसरी लहर चल रही थी, उस दूसरी लहर के तहत काफी सारे लोग जो गवर्नमेंट, जो सरकार की आलोचना कर रहे थे, उनको भी बंद करवाया गया था। अब यहां पर आप बात देखें तो आपको लगेगा अरे ये तो सरकार का क्रिटिसिज्म कर ही नहीं सकते, ये तो हमारी आवाज दबाने की बात हो रही है। यहाँ पर जो एक डिजिटल स्पीच है यानी फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो हम बात बोलते हैं, ऐसे ही डिजिटल के ऊपर हम अपनी बात रख रहे हैं तो डिजिटल स्पीच है उसको रोकने की बात हो रही है। तो अगर आप देखें तो उस वक्त जो किसान आंदोलन चल रहा था, तो कहीं ना कहीं उसमें जैसे टूल किट जो थी वो फेमस हुई थी, जिसमें भारत को तोड़ने की बातें हो रही थी, भारत में कैसे दंगे भड़काए जाएंगे ये बातें हो रही थी। तो ऐसा नहीं कह सकते कि बस भारत सरकार ने लोगों के अकाउंट डिलीट करवा दिए तो बहुत ज्यादा गलत किए। अब हमारे देश के नजरिए से अगर देखेंगे तो ये सारे अकाउंट, सारे ट्वीट जो है वो ब्लॉक करने की बात क्यों की गई थी, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं देश में दंगे भड़काने, जातिवाद को बढ़ावा देने या फिर धार्मिक भावनाओं को आहत करने या फिर देश को तोड़ने की बात करने, इन सब चीजों की बात की जा रही थी, दंगे भड़काने की बात की जा रही थी, कैसे प्रोटेस्ट को आगे लेके जाया जाएगा, उसको कैसे अग्रेसिव बनाया जाएगा, इन सब चीजों की बातें हो रही थी। तो ऑब्वियसली भारत जो है वो अपनी संप्रभुता, अब देश की सुरक्षा, इनके लिए तो वो आगे आएंगे और वो Twitter को जो ये जो है ऐसे आदेश देंगे ही। और कहीं ना कहीं हम देखें तो भारत सरकार के रूल जो है वो बहुत ज्यादा सही है, जो इनको फॉलो करने चाहिए। और Twitter ने हमेशा एक तरीके से आपत्ति ही जताई है हर चीज के अंदर। ये हमारे देश के क्या, ये खुद अपने ही देश में बहुत सारी चीजों के अलावा बात करें तो ये एक बहुत सारे जो लोग हैं अमेरिका के, वो Twitter को ही इस तरीके ब्लेम करते रहते हैं कि Twitter अपनी मनमानी करता है, जिसके चाहे वो ट्वीट डिलीट कर देता है, जिसको चाहे वो अकाउंट ब्लॉक कर देता है। जैसे कि प्रेसिडेंट जो थे, जिनका नाम क्या था, डोनाल्ड ट्रंप था, जो अभी पूर्व प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, उनके अकाउंट को इन्होंने बंद कर दिया था। तो ये अपनी मर्जी से चीजें कर रहा है, तो इसके अंदर भी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। अब भारत सरकार के जो एक डिजिटल स्पीच पर नियंत्रण करने की जो बात की जा रही है उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, जो आईटी नियम है 2021, सोशल मीडिया के लिए लाए गए कुछ जो सोशल मीडिया पर जो कंटेंट लाएगा, यानी कोई कंटेंट, देखिए ये एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो गया, यहां पर कोई व्यक्ति हो गया, ये अपनी बात इस सोशल मीडिया पर रख रहा है, यहां पर कोई एक दूसरा व्यक्ति हो गया, वो इस बात को पढ़ रहा है। तो ये जो इंटरमीडिएरी प्लेटफॉर्म कहा जाता है कि भैया हम तो एक प्लेटफॉर्म दे देंगे, यहां पर आप अपनी बात रख लीजिए, कोई दूसरा अगर आपकी बात को पढ़ना चाहेगा तो पढ़ सकता है। तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने कुछ सुधार किए अपने IT rules के अंदर। उन्होंने कहा कि देखिए आपको यहां पर एक शिकायत निवारक तंत्र स्थापित करना होगा, यानी कि आपको एक ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म बनाना होगा, जिसके तहत क्या होगा कि आप एक ऑफिसर नियुक्त करेंगे, माने कि ये जो इंफॉर्मेशन यहां पर लिखी गई है वो गलत है। अब इस व्यक्ति ने इस इंफॉर्मेशन के खिलाफ शिकायत दर्ज करवा दी उस ऑफिसर को जो आपने नियुक्त किया था। पहले नहीं होता था, जो आपने नियुक्त किया था उस व्यक्ति को इस व्यक्ति ने जाके शिकायत दर्ज करा दी और उस शिकायत को बहत्तर घंटों के अंदर अंदर रिजोल्व करना चाहिए और यहां पर उसका एक डेटा भी स्टोर करके रखना चाहिए कि आने वाले टाइम में सरकार अगर आपसे चाहे तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकती है। तो ये गवर्नमेंट ने बोली थी बातें। इसके अलावा उन्होंने कहा था कि आप ये ऑफिसर तो बिठाएंगे बिठाएंगे, आप यहां पर एक ग्रीवियंस अपीलेट कमेटी भी बनाएंगे, यानी कि जो एक ऑफिसर हो गया, अगर उस ऑफिसर ने कोई भी कोई भी काम किया, उस काम से जो शिकायत करता है वो उससे संतुष्ट नहीं है कि आपने सही ढंग से काम नहीं किया, तो इस ऑफिसर के खिलाफ जाकर वो किससे शिकायत करेगा, तो वो जाएगा ग्रीवियंस अपीलेट कमेटी। अब यहां पर ग्रीवियंस अपीलेट कमेटी इस बात को सुनेगी कि ऑफिसर ने गलत किया या सही किया। अगर यहां पर भी बात नहीं बनती है तो जो जो शिकायत करता है वो कोर्ट के पास भी जा सकते हैं। ये गवर्नमेंट ने रूल लेकर आए थे। अब बात करते हैं हमारे सामने जो आईटी अधिनियम 2000 की जो धारा 66A है, आपको काफी एक इंटरेस्टिंग इशू इसमें जानने को मिलेगा। देखिए, हमारे देश में जो 66 Section 66A है, जो Information Technology Act 2000 की एक सेक्शन है, उसमें कहा गया है कि पुलिस इस आधार पर गिरफ्तार कर सकती है कि कोई कंटेंट वहां पर उसको एक तरीके से ऐसा किया गया हो कि वो धम, धमकीपूर्ण हो या आक्रामक हो, यहां पर उसके अंदर किसी को भड़काने की बात की जा रही हो या पीड़ा देने की बात हो, तो वहां पर जो है वो जो पुलिस है वो गिरफ्तार कर सकती है जिसके द्वारा ये चीजें की गई हो। अब इसने कंप्यूटर अथवा मोबाइल फोन या टैबलेट जैसे किसी अन्य संचार उपकरण के माध्यम से विद्वेषपूर्ण या धमकीपूर्ण संदेश भेजने के लिए दंड का प्रावधान था, जहां दोषी को अधिकतम तीन वर्ष का कारावास दिया जा सकता था। देखिए 66A जो है एक पर्टिकुलर पर्सन की बात करता है, मतलब कि यहां पर मैं बात करता हूं ये ए पर्सन हो गया और यहां पर आपके सामने ये एक प्लेटफॉर्म हो गया जिसमें इसने अपनी बात रखी। अब यहां पर इसने एक ऐसी बात रखी कि दो गुटों के बीच में लड़ाइयां स्टार्ट हो गई, तो यहां पर 66A के तहत जो है वो पुलिस इसको गिरफ्तार कर सकती है कि आपने ऐसी बात लिखी जिसमें पीड़ा देने की बात थी, धमकीपूर्ण बात थी या फिर आक्रामक बात थी, देश को तोड़ने की बात थी। तो ऐसी चीजों को कंट्रोल करने के लिए 66A जो है वो सेक्शन है Information Technology Act का। यहां पर कोई भी अगर आपने किसी भी फोन के तहत या टैबलेट के तहत अपनी इस सूचना को आगे लेके गए हो तो ये सारी गैर कानूनी मानी जाएंगी। तो अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि 2015 में जो कोर्ट है उन्होंने इस 66A को असंवैधानिक करार कर दिया, यानी कहा कि आप तो संविधान के खिलाफ बात कर रहे हो। अब बावजूद इसके यहां पर असंवैधानिक करार कर दिया। कई मामलों में देखने को मिलता है कि लोगों को उठा लिया जाता है 66A के तहत ही कि आपने ये काम किया है, जबकि 66A जो है वो असंवैधानिक करार कर दिया गया कोर्ट को, कोर्ट के द्वारा, क्योंकि अब पुलिस जो है वो इतना उनके साथ कम्युनिकेशन नहीं है कोर्ट के साथ कि उनको पता ही नहीं है किसको बंद कर दिया गया है या फिर कौन सी नई चीज आ गई है, जिसके तहत पुलिस आज भी 66A जो सेक्शन है उसका यूज करती है, जो एक काफी ज्यादा एक डिबेटेबल इशू रहता है। अब आईटी अधिनियम अगर मैं बात करूं 69A की, देखिए 66A हो गया आपके सामने जो एक पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर बात करता है। 69A की क्या बात करते हैं इसको समझ लेते हैं। 69A कहता है कि जो केंद्र और जो राज्य सरकार है किसी कंप्यूटर संसाधन में जो जनित प्रेषित, ये तो देखिए काफी ज्यादा प्रॉपर हिंदी हो जाएगी, इसको थोड़ा मैं इंग्लिश में कन्वर्ट कर लेता हूं। देखिए जो इंटरसेप्ट, मॉनिटर और डिक्रिप्ट और any information generated, transmitted, received और stored in any computer resource, मतलब कि इनके लिए अपने कानून, मतलब कि यहां पर ऑर्डर दे सकती है। ये कौन पावर देता है? Section 69A of IT Act 2000, ये पावर देता है सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट को। किस आधार पर ये कर सकते हैं कि भाई आपने कोई ऐसी बात बोली गई थी कि भाई जो देश की अखंडता के खिलाफ थी, देश की सुरक्षा के खिलाफ थी, तो यहां पर जो गवर्नमेंट है इन अपनी इस पावर का यूज करते हुए उस प्लेटफॉर्म को कह सकती है कि आप इस चीज को डिलीट करिए या आप हमें इसकी इंफॉर्मेशन दीजिए कहां से जनरेट हुआ था, किसने इसको इसको सेव मतलब कि रिसीव किया या फिर किसने इसको ट्रांसमिट किया, ट्रांसफर किया, इन सारी चीजों को आप हमें इंफॉर्मेशन दीजिए। और इसके खिलाफ अगर किसी भी अपराधी की जांच कर रहे हो तो गवर्नमेंट इस सेक्शन का यूज कर सकती है। और किसी भी देश के साथ हमारे मैत्रीपूर्ण संबंध है तो उनको बिगाड़ने की बात हो रही है तो गवर्नमेंट इस सेक्शन का यूज कर सकती है। और इसके अलावा देखिए आर्टिकल सिक्सटीन, Section 69A केंद्र सरकार को किसी प्राधिकृत एजेंसी या किसी मध्यस्थ को किसी कंप्यूटर संसाधन से, फिर से वही बात आ जाती है। देखिए section 69A enable the centre to ask any agency, भाई सेंटर को इतनी पावर देता है ये Section 69A कि वो जो गवर्नमेंट की कोई भी एजेंसी हो, चाहे वो इंटरमीडिएरी एजेंसी हो, उनको वो ब्लॉक करने के, ऐसी मैसेज ब्लॉक करने के आदेश दे सकती है कि वो पब्लिक में जाएंगे तो पब्लिक में वहां पर एक तरीके से दंगे बढ़ सकते हैं या फिर अशांति फैल सकती है या फिर वो एक फेक न्यूज है ऐसी फैल सकती है जिसमें लोगों को मिसगाइड कर सकते हैं। तो ऐसी चीजों को आगे बढ़ने से रोकने की पावर देता है। अब यहां पर देखिए सरकार के आदेश हैं कि फेक न्यूज फैलाने वाले अकाउंट को बंद किया जाए। वही ट्विटर का कहना है अगर हम ऐसा कर देंगे तो अभिव्यक्ति की आजादी का उल्लंघन होगा। कमाल की बात है यार ट्विटर की भी, देखा जाए हम फेक न्यूज की बात कर रहे हैं, ये फेक न्यूज बंद करने की बात नहीं कर रहे। अरे भैया हम फेक, हम अकाउंट बंद करेंगे तो यहाँ पर अभिव्यक्ति की आजादी की बात आ जाती है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि देखिए आपकी अभिव्यक्ति की जो आजादी है वो साइड में रखिए और भारत सरकार के रूल अपने अकॉर्डिंग चलेंगे, मतलब कि भारत सरकार में जो संविधान है उसके अकॉर्डिंग भारत सरकार चलेगा और भारत की सुरक्षा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भारत की अखंडता सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप अपने जो रूल है, आप अपने जो बात करते हैं अभिव्यक्ति की आजादी, उसको एक बार जरा साइड में रख लीजिए। ये भारत सरकार ने ट्विटर को बोल दिया। अब सरकार के जो ये नियम है उनकी चुनौतियां या फिर कहें कि इसका विरोध क्यों हो रहा है। देखिए सबसे बड़ा विरोध इसमें यह हो रहा है कि कहा जा रहा है कि इसमें गवर्नमेंट के पास एक तरीके से आर्बिट्री पावर आ जा रही है, अपने मनमानी ढंग से किसी भी ट्वीट को वो डिलीट करा सकती है, किसी भी अकाउंट को वो ब्लॉक करवा सकते हैं। तो एक तरीके से यहां पर आर्टिकल 19 के तहत जो है वो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसको सेंसर करने की बात आ जाती है।
ये एक काफी सारे लोगों का कहना है। साथ ही साथ इसमें बोला गया है कि आपने जो कहा कि बहत्तर घंटों के अंदर शिकायत का हल हो जाना चाहिए, उसका समाधान हो जाना चाहिए, तो देखिए जो ये कंपनीज हैं वो किसी भी कंटेंट को वो जांचती हैं कि वो कहां से जनरेट हुआ है, क्या वो सही है वो गलत है, उसके अंदर टाइम लग जाता है और इतनी जल्दबाजी के अंदर हम काम नहीं कर सकते। ये ये इन कंपनीज का कहना है। और आप देखिए 2020 में आप देखेंगे Twitter का कैसे यूजर्स बढ़े हैं। 2017 के अंदर 11 करोड़ थे, 2018 के अंदर आप देखिए, 2020 के अंदर आप देखिए 18.6, अभी 2022 की अगर मैं बात करूं तो इसमें और ज्यादा इजाफा हो चुका है, लगभग 20-22 करोड़ जो है <coughs> सॉरी जो जो यूजर्स हैं वो Twitter के बढ़ चुके हैं। अब यहां पर सेक्शन 69 66 ए की जिसमें देखिए इसमें कुछ चीजें हैं जो अनडिफाइंड है और यहां पर जो इसको वीक बनाती है। यहां पर अनडिफाइंड क्या है 66 ए के अंदर? अनडिफाइंड है असुविधा, खतरा, बाधा और अपमान। ये जो आधार है, आप किसी को गिरफ्तार कर रहे हैं 66 सेक्शन ए, 66 ए सेक्शन का यूज करते हुए, इन सब का आधार बनाते हुए, ये जो आधार है आर्टिकल 19 जो हमें फ्रीडम ऑफ स्पीच हमें देता है, यहां पर कोई एग्जम्पशन नहीं रखी गई है कि ये सब चीजें लाएंगे। मतलब कि एक जैसे आर्टिकल 19 के अंदर एक एग्जम्पशन रखी गई है, आप फ्रीडम ऑफ स्पीच कर सकते हैं, आपको बोलने की स्वतंत्रता है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि आप ऐसे ही बोलने लगे जिसमें देश के खिलाफ आपने बोलना स्टार्ट कर दिया, वो नहीं बोल सकते। ये कुछ यहां पर एग्जम्पशन रखी जाती है, ऐसे ही ये एग्जम्पशन के अंदर नहीं आते हैं ना भाई, इनको डिफाइन नहीं किया गया है एग्जम्पशन के अंदर आर्टिकल 19 के, तो ये एक दूसरे के विरुद्ध आते हैं, तो ये एक वीकनेस है सेक्शन 69 66 ए की। इसके अलावा कोर्ट ने पाया कि जो 66 ए है उसमें कोई भी आप देखते हैं कि अगर कानूनी प्रोसीजर को आगे बढ़ाना है तो एक कार्रवाई से पहले केंद्र का एक वहां पर अनुमोदन प्राप्त करना होता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है, आप जाइए अपनी मर्जी से उठा के किसी को ले आइए। साथ ही साथ यहां पर बोला गया है कि इस 66 ए के तहत जो स्थानीय अधिकारी हैं स्वायत्त रूप से अपने राजनीतिक आकाओं की मर्जी से कार्रवाई के तू आगे बढ़ सकते हैं, मतलब कि अपने जो राजनेता हैं उनको खुश करने के लिए, प्रमोशन पाने के लिए वो आगे बढ़ सकते हैं, ऐसा बोला गया है। मौलिक अधिकारों के विरुद्ध है, जैसे मैंने बोला कि 66 ए में काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो आर्टिकल 29 के जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आर्टिकल 21 के जीवन के अधिकार, इन दोनों के खिलाफ है। आगे की राह क्या हो सकती है? देखो इसमें बोला गया है कि सबसे बड़ा मेन इशू इन IT act को लेकर यह है कि जब इनको लाया गया था तो सार्वजनिक परामर्श इसमें नहीं लिया गया था। कि यहां पर अब बोला गया है कि इन नियमों को लेकर जारी आलोचना का समाधान यह है होगा कि श्वेत पेपर के प्रकाशन के साथ नए सिरे से शुरुआत की जाए और लोगों को यहां पर अपने परामर्श देने की अनुमति दी जाए, लोगों को यहां पर डिबेट करवाए जाए, ये सब चीजें होंगी तब जाके कुछ नया या फिर कहें कि एक बेटर जो है वो रूल निकल के हमारे सामने आ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि जो Twitter का जो एक पर्सपेक्टिव आप लोगों को समझ में आएगा या गवर्नमेंट का जो पर्सपेक्टिव आप लोगों को समझ में आएगा। वीडियो समझ आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो बेशक इसको शेयर कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.